आज 23 नवंबर का दिन है और maharashtra की राजनीति में maharashtra विधानसभा का जो इलेक्शन 20 तारीख को संपन्न हुआ है, उसके चुनाव परिणाम आज घोषित होने हैं और सुबह सात बजे से गिनती शुरू हो जाएगी। और एग्जिट पोल क्या बता रहे हैं, किसकी सरकार आने की संभावना ज़्यादा दिख रही है, इसी विषय पर अभी हम बात करने जा रहे हैं। जहां दोस्तों स्वागत और नमस्कार मेरे YouTube channel Info Highway India में, मैं वीके वत्स। maharashtra की राजनीति में काफ़ी गर्मा गर्म स्थिति बनी हुई है। जो बहुत से एग्जिट पोल हैं वह वह बता रहे हैं कि Mahayuti सरकार आ रही है और जबकि कुछ कुछ मतलब गिने चुने जो एग्जिट पोल हैं वह यह बता रहे हैं कि कांटे की टक्कर होने वाली है। तो ऐसी स्थिति में महाविकास अघाड़ी और Mahayuti यानी कि दो जो गठबंधन है, महाविकास अघाड़ी जिसमें कि कांग्रेस, एनसीपी और यूबीटी शिवसेना उद्धव गुट वाली शिवसेना है, और Mahayuti जिसमें कि बीजेपी, शिवसेना और एनसीपी ajit pawar वाला गुट इसमें शामिल है। तो दोनों में काफ़ी कांटे की टक्कर है। इलेक्शन हो चुके हैं और रिजल्ट आने वाले हैं, लेकिन इस बार के रिजल्ट में Uddhav Thakare को जनता की कैसी रिस्पांस मिलने वाली है, खासकर सिर्फ जनता ही नहीं उनके समर्थक, शिव सैनिक और हिंदुत्व के जो वोटर होते हैं, जो राष्ट्रवादी वोटर होते हैं, उनकी कैसी रिस्पांस होने वाली है, यह बहुत अचंभित करने वाला रिजल्ट आएगा। क्योंकि पिछले जो चुनाव हुए थे उसमें जो उद्धव गुट की शिवसेना है या उद्धव गुट की शिवसेना नहीं थी, सिर्फ शिवसेना थी और इसने Mahayuti गठबंधन के साथ चुनाव लड़ा था, जिसमें सीटों का बंटवारा हुआ था और जो वोट मिले थे वो साझा के वोट थे। और इस बार इसी तरीके से यूबीटी उद्धव गुट की पार्टी साझा वोट maha vikas aghadi जो गठबंधन है उसके द्वारा पाएगी, यानी कि सेकुलर वोट और ऐसे वोट जो मुस्लिम वोट बैंक पर फोकस करते हैं, ऐसे वोट के सहारे उद्धव गुट अपनी अपनी राजनीतिक यात्रा आगे की विधानसभा में पूरी करने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, पिछले बार आपको अच्छे से याद होगा कि जो इलेक्शन हुए थे, जो इलेक्शन हुए थे उसके बाद शिवसेना और बीजेपी का जो गठबंधन Mahayuti था उसने जीत अपनी सुनिश्चित की थी और इसके बाद आपस में मतभेद हो गया था। Uddhav Thakare की जो शिवसेना थी उसकी जिद थी कि पहला मुख्यमंत्री या मुख्यमंत्री उसके उनकी अपनी पार्टी का हो, और इसी तरीके से अंदर से जो जो सलाह मशवरा हुआ था, खासकर जो इनके खास सलाहकार संजय राउत हैं, आदित्य ठाकरे हैं, उन, उन्होंने भी Uddhav Thakare को एक मुख्यमंत्री के रूप में लॉन्च किया था, जो अपने आप में शिवसेना की स्थापित विचारधारा के बिल्कुल विपरीत था। और इसी बीच में जब ये मतभेद उभरता है और ये चले जाते हैं maha vikas aghadi के प्रस्ताव की तरफ, जिसमें उन, उनकी तरफ से प्रस्ताव दिया गया था कि आप अगर हमारे पास आते हैं तो आपको हमें मुख्यमंत्री हमारी तरफ से बना दिया जाएगा। तो इस बार का जो रिजल्ट आने वाला है वह इस बात को भी साबित करेगा कि पिछली बार Uddhav Thakare ने जिस तरीके से समर्थकों से वोट मांगा और वोट मांगने के बाद जब रिजल्ट आया तो किस तरीके से maha vikas aghadi गठबंधन का हिस्सा बन गए, जिससे समर्थक अपने आप को बहुत ठगा सा महसूस कर रहे थे, खासकर ऐसे समर्थक जो हिंदुत्व और बाला साहब ठाकरे के कोर समर्थक के रूप में जाने जाते थे, कोर पार्टी के कोर वोटर के रूप में जाने जाते थे, तो उन लोगों ने काफ़ी अपने को ठगा सा महसूस किया था। तो इस बार ऐसा माना जा रहा है कि ऐसे वोटर सभी उद्धव गुट की शिवसेना से दूर जा चुके हैं और उनका समर्थन उद्धव गुट को नहीं मिलने वाला है। तो इन बातों को देखते हुए यह स्पष्ट हो रहा है, जो कि Mahayuti गठबंधन भी जो एग्जिट पोल भी बता रहे हैं कि Mahayuti इस बार अपनी बम्पर जीत सुनिश्चित करने जा रही है। और अभी जब एग्जिट पोल शुरू होंगे, हालांकि एग्जिट पोल हमेशा जो दावा करते हैं वैसे सत्य साबित नहीं होते हैं, जैसा कई इलेक्शन में होता भी रहा है, लेकिन फिर भी कुछ परसेंट तक इनके दावे सही होते हैं और दावे सही होने तक एक ज़बरदस्त हलचल भी मचाए रखते हैं पार्टी के बीच में। तो जो उद्धव गुट की शिवसेना है, maha vikas aghadi है, वह इस बात को भी लेकर टेंशन में है कि अगर कांटे की टक्कर होती है तो जो छोटे-छोटे वोट पार्टियां हैं उनके विधायकों को खरीदना और या अपने पक्ष में लाने का जो प्रयास है वो युद्ध स्तर पर दोनों तरफ से शुरू हो जाएगा। तो आ, किस तरीके से मैनेज किया जाए कि हमारे विधायक भी न टूटने पाएँ और अगर जीत के हम करीब पहुंचते हैं तो कैसे हम छोटी पार्टियों को अपने फेवर में कर पाएँ, क्योंकि ये छोटी पार्टियां जो मजबूत दिखता है उसी के साथ चलती हैं। तो और इस मामले में बीजेपी की रणनीति बहुत और किलेबंदी बहुत मजबूत मानी जाती है। तो इसको लेकर भी महा maha vikas aghadi थोड़ा सा टेंशन में है और उद्धव गुट को जो वोट मिल रहे हैं जिस क्षेत्र में जा रहे हैं, क्योंकि पिछली लोकसभा में भी यह सामने बात आ चुकी थी, जो रिजल्ट आए थे कि कहीं ना कहीं उद्धव गुट या Uddhav Thakare के द्वारा जो वैचारिक जो पलटी मारी गई है, वैचारिक जो बदलाव या भटकाव हुआ है, परिवर्तन हुआ है, उसे पुराने समर्थकों ने जो बाला साहब ठाकरे के द्वारा स्थापित शिवसेना के जो कट्टर समर्थक होते थे, उन्होंने इसे पसंद नहीं किया और एकनाथ शिंदे ने पार्टी से अलग होकर कहीं ना कहीं बाला साहब ठाकरे की स्थापित विचारधारा को बचाने का काम किया। तो ऐसे समर्थक जो राष्ट्रवादी थे या तो बीजेपी को पसंद कर रहे हैं और या या शिव, जो पुराने शिव सैनिक थे जो कि शिवसेना में वैचारिक रूप से बने रहना चाहते थे, वह एकनाथ शिंदे की तरफ आ गए हैं। तो इस बार का जो इलेक्शन है, Uddhav Thakare ने पिछली बार जो अपने समर्थकों को और या शिव सैनिकों को या पार्टी की विचारधारा से विपरीत जाकर जो समझौता किया था, उसका हिसाब भी इस बार जनता बराबर करने वाली है। तो यह जो है एग्जिट पोल स्पष्ट बता रहे हैं और आज यह लगभग 12 बजे तक, दोपहर में 12 बजे तक यह पिक्चर पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगी कि किसकी पार्टी आने वाली है और जो स्थिति जमीन पर दिख रही है उसमें Mahayuti सरकार बनने जा रही है। तो क्या ऐसा लगता है कि जो पिछली बार Uddhav Thakare ने जिस तरीके से अपने राजनीतिक विचारों से हट के जिस तरीके से एनसीपी और कांग्रेस के गठबंधन महाविकास अघाड़ी की गोद में जाके बैठ गए थे, तो क्या लगता है कि इस बार जनता पूरा हिसाब करेगी? और अगर हिसाब करती है तो ऐसे सारे वोटर एकनाथ शिंदे की तरफ जाएंगे, शिवसेना अपनी स्थिति मजबूत करेगी और जिस तरीके से जो साझा वोट पहले बीजेपी के भी शिवसेना को मिल जाते थे और जो पुरानी शिवसेना के जो सैनिक शिव सैनिक समर्थक थे वह भी उद्धव गुट की शिवसेना से कट चुके हैं। तो क्या आज की जो यूबीटी यानी कि शिवसेना उद्धव गुट की है, क्या वह उसी तरीके से परजीवी हो चुकी है जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में कांग्रेस है जो बिना समाजवादी पार्टी से समझौता किए या उनके वोट बैंक को लिए अपनी एक भी सीट सुनिश्चित नहीं कर सकती है, जैसा कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस यहाँ तक कि अमेठी और रायबरेली की सीट पर भी अगर सपा से समझौता ना करे तो उन सीटों पर उसके लिए जो वोट बैंक होते हैं, खासकर मुस्लिम वोट बैंक, उसको प्राप्त करना कांग्रेस के लिए चुनौती हो जाए और शायद एक भी सीट ना निकाल पाए। तो क्या इसी तरीके से जिस तरीके से कांग्रेस उत्तर प्रदेश में एक परजीवी पार्टी हो गई है, क्या उद्धव गुट को भी महाविकास अघाड़ी गठबंधन में जाने के बाद इसी तरीके के चरित्र को अपनाना पड़ रहा है या इसी तरीके की रणनीति का सहारा लेना पड़ रहा है, क्योंकि उसके अपने वोटर जा चुके हैं और जो साझा वोटर सीटों के साझेदारी से जो बीजेपी के वोटर आते थे वह भी अब उसे मिलने वाले नहीं। तो जो वोटर मिलेंगे यानी कि महाविकास अघाड़ी का जो गठबंधन है और उसके द्वारा जो सेकुलर और मुस्लिम वोट्स होते हैं, जो परंपरागत एनसीपी या कांग्रेस के वोट होते हैं, साझेदार साझे की सीट में सिर्फ वही वोट Uddhav Thakare को मिलने वाले हैं और Uddhav Thakare की जो परंपरागत वोटर थे वह शिवसेना और बीजेपी की तरफ चले जाएंगे। तो क्या जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में कांग्रेस एक परजीवी पार्टी बन के रह गई है, क्या आने वाले समय में उद्धव गुट के शिवसेना जिस जो अपने को अपने को बाला साहब की असली विरासत या उत्तराधिकारी बना बताने की कोशिश कर रही है, क्या उसकी स्थिति भी उत्तर प्रदेश के कांग्रेस जैसी maharashtra में होने जा रही है? और निश्चित रूप से ऐसा हो सकता है, क्योंकि जो वोटर हुआ करते थे बाला साहब ठाकरे के, वह बहुत ही कट्टर वोटर होते थे, बहुत ही सब कोर वोटर होते थे और वो वैचारिक रूप से उनका समर्थन करते थे और वह कहीं जल्दी जाने वाले नहीं थे। तो ऐसे वोटर जिनके जिनका जिनकी भावना को चोट पहुंची Uddhav Thakare के उस फैसले से जब वह एनसीपी या कांग्रेस के गठबंधन में गए, तो ऐसे वोटर Uddhav Thakare को किसी भी सूरत में पसंद करने वाले नहीं हैं। तो यानी कि राजनीतिक जो भविष्य है Uddhav Thakare का, वह उत्तर प्रदेश की कांग्रेस जैसा होने वाला है और यह राजनीति उनके राजनीतिक पतन और उनके राजनीतिक अस्तित्व के लिए, राजनीतिक पतन की उनकी यात्रा होगी और यह राजनीतिक अस्तित्व के लिए उनके बहुत बड़ी चुनौती आने वाली है। तो यह थी कुछ अपडेट्स जो कि मामूली सी अभी अपडेट है, बहुत सी अपडेट्स अभी आनी बाकी है, क्योंकि आज तेईस तारीख है और आज ही चुनाव की जो है, जो वोटर्स की जो वोटिंग की है जो है गणना, वह आज ही होनी है। तो बहुत सी सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। बीजेपी पूरी तरीके से आत्मविश्वास से भरी हुई है, लेकिन बीजेपी ने अपनी रणनीति के तहत अति आत्मविश्वास से बचने की भी कोशिश की है, क्योंकि इसके परिणाम उसके विपरीत आ सकते हैं। सही तरीके से साधते हुए और और घटनाक्रम पर पैनी नजर रखते हुए बीजेपी आगे बढ़ रही है और बीजेपी दावा कर रही है कि maharashtra में उसकी सरकार, उसके नेतृत्व वाली सरकार बनने जा रही है। यह अपडेट आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इसे आप लोगों द्वारा शेयर करना जरूरी समझते हैं तो इसे शेयर करिएगा। फिर आते हैं लगातार ही अपडेट, लगातार आ रही अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, वंदे मातरम।